मगरमच के जबडे इतने मजबूत होते हैं कि एक बार अगर कोई उन जबडों के बीच में फस जाए तो मगरमच उसे अपना शिकार बनाए बिना छोड़ता नहीं है लेकिन इस दुनिया में कैसा पक्षी है जो कि मगरमच के मूँ के अंदर चला जाता है लेकिन इसके बावजूद भी मगरमच उसे खाता नहीं है उस पक्षी का नाम है Egyptian Plower Bird पर सवाल यह है कि ऐसा होता क्यूं है देखे ऐसा इसलिए होता है कि मगरमच के दातों में फसुवे खाने को वो Egyptian Plower Bird अंदर जाके चुक चुक के खाता है जिससे मगरमच के दात साप हो जाते हैं अब इससे मगरमच को भी फायदा है और उस बर्ड को भी फायदा है और इसी बज़े से मगरमच उसको हाम नहीं करता गाइस यह Amazing Informative वीडियो आपको कैसे लगी चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे Amazing वीडियो के लिए YouTube पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा वीडियो को शेर करिएगा और लाइक करना मत बुलिएगा कई लोग अपने शोप को पूरा करने के लिए पागलपन की सारी हदें पार कर देते हैं और उन्हें में से एक है American rapper Lil Yuzi Bert जिनोंने अपने माथे पर एक अरब का हीरा गुदवाया है और इस हीरे को खरीदने के लिए वो पिछले 7 साल से पैसा इकठा कर रहे थे और ये हीरा उनकी पूरी प्रॉपर्टी से भी मेहंगा है ये पागलपन की हरकत आपको कैसे लगी चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए YouTube पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा क्या आपको पता है कि एक हीरन 90 किलो मिटर पर आर के हिसाब से दोड़ सकता है और एक शेर मातर 60 किलो मिटर पर आर के हिसाब से ही दोड़ सकता है लेकिन फिर भी जब एक शेर हीरन के पीछे भागता है तो अदिकतर समय वो उसे दबोश लेता और उसका शिकार कर लेता है क्या इसके पीछे का रीजन जानते हैं? इसके पीछे एक साइकलोडीकल रीजन है रीजन ये है कि हिरन को ये लगता है कि वो शेर से बहुत कमजोर है और इसी खोफ की वज़े से और अपनी काभीलियत पे शक करने की वज़े से वो बार-बार पीछे मुड़ के देखता है और उसी वज़े से उसकी रफतार और उसका होसला कमजोर होते चले जाते हैं और वो शेर का शिकार बन जाता है इससे ये सीखने को मिलता है कि आप अपने लक्षे पर अडिक रहें और पीछे मूड के कभी न देखें कोई आप पर यकीन करे ना करे आपको अपने आप पर यकीन जरूर होना चाहिए आपको ये सुनके कैसा लगा चैट सेक्शन पर जरूर लिखेगा और ऐसे मेजिंग वीडियो के लिए यूट्यूब पर हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा